ओम नमः शिवाय, हर हर mahadev. इस वीडियो में जानेंगे कि शाम को शिवलिंग के पास दिया जलाने से क्या होता है। भगवान mahadev की शिवलिंग के सम्मुख जहाँ से पानी गिरता है, जलाधारी की तरफ ही रखकर शाम को दिया जलाना चाहिए। शिवपुराण कहती है कि हर संध्या काल के समय खुद या फिर मनुष्य को अपने बच्चों के द्वारा दिया अवश्य जलवाना चाहिए। अपने बच्चों से सुबह जल चढ़वाएं शिवलिंग पर और संध्या के समय दीपक अवश्य जलवाएं। शिवपुराण कहती है कि जो संध्या के समय भगवान mahadev की पिंडी की जलाधारी के पास दिया जलाकर रख देता है, इससे उसे संपूर्ण विद्या की प्राप्ति हो जाती है। इसलिए विद्या प्राप्ति करने वाले लोगों को, ज्ञान की इच्छा रखने वाले लोगों को, शिव तत्व को प्राप्त करने वाले लोगों को ऐसा रोजाना करना चाहिए। जो लोग संध्या के समय भगवान mahadev की पिंडी के पास दीपक जलाते हैं, उनकी बुद्धि में सरस्वती माता विराजमान हो जाती हैं। शिवपुराण कहती है कि जो कन्यादान करते हैं वे अगले जन्म में बहुत बड़े विद्वान बनकर पैदा होते हैं। शिवपुराण कहती है कि कन्यादान करने से माँ सरस्वती उस व्यक्ति की बुद्धि को नहीं छोड़ती, उसकी बुद्धि पर आकर बैठ जाती है जो कन्यादान करता है। शिवपुराण कहती है कि जो लक्ष्मी की प्राप्ति चाहते हैं वो ब्राह्मण के घर की युवती को दान करें और जो आत्मज्ञान चाहते हैं वो मनुष्य माता पार्वती को याद करके वृद्ध स्त्रियों को दान करें। जो कोई भी व्यक्ति किसी भी कन्या को कुछ दान करता है उसकी बुद्धि विद्या में वृद्धि होती है। युवा स्त्री को दान देने से भी लक्ष्मी बढ़ती है और वर्णन किया गया है कि वृद्ध माता को दान देने से मृत्यु के समय उस व्यक्ति को बिल्कुल भी कष्ट उठाना नहीं पड़ता। ऐसा शिवपुराण के विद्येश्वर संहिता के अध्याय नंबर पंद्रह के श्लोक नंबर सैंतीस में वर्णन किया गया है। जिनके घर में कन्याओं का सम्मान होता है उनके घर में कभी मूर्ख बच्चे पैदा नहीं हो सकते। कन्याओं को प्रसन्न रखने से व्यक्ति का विवेक बढ़ता है, उसकी बुद्धि बढ़ती है। हर हर mahadev.